हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर करें click।
My father, grandfather both have served in air force and बचपन से उनको जब यूनिफॉर्म में देखती थी तो एक ही सपना होता था कि उनको प्लस स्कूल में कभी एजुकेशन ऑफिसर्स जब आते थे तो उनमें लेडी ऑफिसर्स को देख के बहुत प्रेरणा होती थी कि किसी दिन हम भी इसी तरीके से यूनिफॉर्म पहन के रौब में चलेंगे।
साल 2020 में जब फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहना सिंह ने प्रधानमंत्री के सामने अपनी बात बताई तो उनकी इस बात को सुनकर देश में लाखों बेटियों को प्रेरणा मिली। लेकिन इस मंच तक पहुंचकर अपनी कहानी इन शब्दों में बयां करना मोहना के लिए इतना आसान नहीं था। उन्होंने भारतीय वायुसेना में शामिल होने के लिए कड़ी मेहनत की थी। 2016 भारतीय वायुसेना के लिए काफी यादगार साल रहा। इस साल भारतीय वायुसेना को अपनी पहली 3 फाइटर एयरक्राफ्ट महिला पायलट मिली। फ्लाइट लेफ्टिनेंट अवनी चतुर्वेदी, भावना कंठ और मोहना सिंह जून 2016 में बेसिक ट्रेनिंग के बाद फाइटर स्ट्रीम में फ्लाइंग ऑफिसर के रूप में शामिल होने वाली पहली महिला थी। उन तीनों महिला ऑफिसर में से मोहना सिंह भारतीय वायुसेना की पहली महिला लड़ाकू पायलट हैं, जो दिन में हॉक एडवांस जेट में मिशन को अंजाम देने के काबिल हैं। मोहना सिंह जीत का जन्म 22 जनवरी 1992 को खतेहापुरा जिला Jhunjhunu Rajasthan में हुआ। मोहना सिंह ने अपनी पढ़ाई air force स्कूल नई दिल्ली से की। इसके बाद उन्होंने अमृतसर के Global Institute of Management and Emerging Technology से इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में ग्रेजुएशन किया। मोहना के गांव में फौजी बनने को किसी और चीज से ज्यादा प्राथमिकता दी जाती है। उनके दादा का नाम लाडू राम जाट है, जो 1948 में भारत पाकिस्तान युद्ध में शहीद हो गए थे और उन्हें वीर चक्र से सम्मानित किया गया था। वे एविएशन रिसर्च सेंटर में भारतीय वायुसेना में flight गनर के तौर पर तैनात थे। मोहना के पिता भी वायुसेना में वारंट ऑफिसर के तौर पर कार्यरत हैं। भारतीय वायुसेना की फ्लाइट लेफ्टिनेंट मोहना सिंह दिन में हॉक एडवांस जेट विमान उड़ाने वाली पहली महिला लड़ाकू पायलट भी हैं। उनके प्रशिक्षण में हवा से हवा और हवा से जमीन पर लड़ाकू मिशन के दौरान उड़ान भरना शामिल है। उन्होंने कई प्रशिक्षण मिशन पूरे किए हैं, जिनमें रॉकेट, तोप के गोले और उच्च क्षमता वाले बमों को गिराना शामिल है। इसके अलावा उन्होंने वायुसेना स्तर की उड़ान प्रशिक्षणों में भी भाग लिया है। मोहना सिंह के पास 500 घंटे से ज्यादा की उड़ान का अनुभव है, जिनमें 380 घंटे हॉक 1 के 132 जेट की उड़ान शामिल है।